emailmarketingcourse के इस वीडियो में आज आप सीखेंगे कैसे आप ActiveCampaign में प्रॉपर Landing Page design कर सकते हैं। दोस्तों, ईमेल सॉफ्टवेयर के थ्रू भी Landing Page design करा जा सकता है और उससे भी आप ईमेल डाटा कैप्चर कर सकते हो। स्टेप बाय स्टेप प्रैक्टिकली सिखाया है, पूरा वीडियो एंड तक देखिएगा, बहुत ही यूजफुल है। और दोस्तों चैनल जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि इंपॉर्टेंट वीडियोस और कोर्सेज मिस ना हो। एक और इंपॉर्टेंट अपडेट marketingfundas आप लोगों के लिए लेकर आया है महा बंडल कोर्स, जिसके अंदर 55 से भी ज्यादा डिजिटल टेक्निकल कोर्सेज हैं, बिल्कुल लेटेस्ट, जिसमें हाई इनकम स्किल्स हैं। और दोस्तों हर महीने नए नए कोर्सेज अपडेट होते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दिए हुए, क्लिक कीजिए, एक्सप्लोर कीजिए। और दोस्तों साथ के साथ वर्ल्ड का सबसे ईजीएस्ट एफिलिएट प्रोग्राम जिसमें लर्निंग अर्निंग एक साथ मिलेगी। आइए चलते हैं और सीखते हैं। Digital marketing services training consultancy के लिए दिए हुए नंबर पे Call कर सकते हैं, हमारी वेबसाइट विजिट कर सकते हैं।
सो गाइस वेलकम बैक हमारे ईमेल मार्केटिंग के कोर्स में। और आज इस पर्टिकुलर वीडियो में मैं काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ कवर करने वाला हूं और वो है landing page building. Yes guys, ActiveCampaign हमें Landing Page क्रिएशन का भी ऑप्शन देता है, प्रॉपर Landing Page जिसमें आप सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं जो इंपॉर्टेंट या फिर कहा जाए एक Landing Page बनाने के लिए ज़रूरी होता है। तो डायरेक्टली चलते हैं हमारे ActiveCampaign अकाउंट पर और क्रिएट करते हैं एक landing page. So guys, as you can see, हम अपने landing page sorry ActiveCampaign account पर आ चुके हैं डैशबोर्ड पर, और अब हमें Landing Page बनाने के लिए जाना पड़ेगा वेबसाइट्स ऑप्शन पर। वेबसाइट पे आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पे कुछ ऑप्शन के साथ आप पहले फेमिलियर होंगे जिसे हमने पहले एक्सप्लोर कर लिया है। Let it open properly. अब जैसे ये ओपन होता है आपके सामने सबसे पहला ऑप्शन दिखता है फॉर्म्स का। तो फॉर्म्स आपको मैं ऑलरेडी बता चुका हूं, हम कुछ फॉर्म्स क्रिएट कर चुके हैं और उसे अपनी वेबसाइट में एम्बेड भी कर चुके हैं। ना उसके जस्ट नीचे आपको एक और ऑप्शन मिलेगा पेजेस का। आप जब इस पर क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे कि यहाँ पे कोई भी पेज अवेलेबल नहीं है, बट यहीं से आप अपने Landing Page क्रिएट कर सकते हैं प्रॉपर, जो आपके ActiveCampaign के अंदर ही होस्टेड होगा। मतलब इसके लिए आपको कोई होस्टिंग की ज़रूरत नहीं पड़ेगी अलग से, राइट। आपको just add a new page पे क्लिक करना है। अब जैसे ही आप ऐड अ न्यू पेज पे क्लिक करेंगे ये आपको कुछ टेम्पलेट्स देगा। अगर आप चाहें तो उन टेम्पलेट्स का यूज़ कर सकते हैं, अदरवाइज आप प्रॉपरली स्क्रैच से भी अपना जो पेज है वो बिल्ड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये लोड हो रहा है। अब यहाँ पे आपके पास सॉरी आपके पास कुछ टेम्पलेट्स है जिसे आप यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और इसके अलावा आप चाहें प्रॉपरली ब्लैंक से बनाना, स्क्रैच से बनाना, वो भी कर सकते हैं आप। तो ये तो आपके ऊपर है, आप जो भी ऑप्शन चूज करना चाहते हैं। लेट से हम फिलहाल के लिए एक ऑप्शन ले लेते हैं दिस वन, ठीक है। हम चाहें तो प्रीव्यू भी कर सकते हैं, ठीक है, सो that कि पहले हम देख पाएं कि क्या डिजाइनिंग है इस पेज का। मैंने प्रीव्यू पे क्लिक किया, अब ये हमें प्रीव्यू दिखा रहा है। तो कुछ इस तरीके से ये पेज दिखता है। इसको आप अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हैं। ये जो नॉर्मल आपको टेम्पलेट दिख रहा है, ठीक है, आप इसी डिजाइनिंग को अपने हिसाब से बना सकते हैं। अब ये है डेस्कटॉप वर्जन, आप इसका मोबाइल वर्जन भी चेक कर सकते हैं। मोबाइल पे ये कुछ इस तरीके से दिखता है, ठीक है। अगर आपको पसंद आता है तो आप इसी को यूज कर सकते हैं, और अगर नहीं तो वापस जाके दूसरा कोई भी चेकआउट कर सकते हैं, ठीक है। Let's say आपको एक ये काफ़ी अच्छा दिख रहा है, काफ़ी यूनिक सा लग रहा है, तो इसे एक बार ओपन कर लेते हैं। अब ये जैसे ही ओपन होता है मोबाइल पे कुछ इस तरीके से आपको दिखेगा, काफ़ी एस्थेटिक या फिर कहा जाए काफ़ी अपीलिंग लग रही है ये Landing Page. और अगर हम वेबसाइट वर्जन देखें तो वो भी काफ़ी अच्छा लग रहा है, राइट, प्रॉपर एक वेबसाइट लग रहा है। आप चाहें तो इसे यूज़ कर सकते हैं, बट फिलहाल के लिए हम थोड़ा सा सिंपल लाइक जिसमें हम ज़्यादा डिटेल ऐड कर सके वो देखते हैं। इसे यूज़ करते हैं हम यूज़र टेम्पलेट, ठीक है। अब जैसे ही आप यूज़ this template पे क्लिक करेंगे ये आपका टेम्पलेट ओपन कर देगा एडिटर के साथ, जहाँ पे आप इसे क्रिएट कर पाएंगे। अब जैसे ये ओपन होता है सबसे पहले आपसे नाम पूछेगा कि क्या आप इस पेज का नाम रख, क्या पेज नाम कर, नाम रखना चाहते हैं इस पेज का, तो कुछ भी आप डाल सकते हैं। फिलहाल के लिए हम डाल देते हैं डेमो, डेमो पेज क्रिएट कर रहे हैं तो हमने डेमो डाल दिया, ठीक है। आगे मैं पेज भी लिख देता हूँ, डेमो पेज, ये मैंने डाला, सेव किया, सेव करते ही नाम यहाँ पे आ गया एज you can see. और अब आप इसको प्रॉपरली एडिट कर पाएंगे अपने हिसाब से, ठीक है। ये सारे ब्लॉक्स आपको मिल जाते हैं, थीम पे क्लिक करेंगे आप, थीम बेसिकली जो कलर थीम है वो चेंज कर पाएंगे। तो काफी ऑप्शंस अवेलेबल है। पहले तो ब्लॉक्स पे चलते हैं, ब्लॉक से स्टार्ट करते हैं। तो let's say कि आपको कोई सेक्शन ऐड करना है, तो यहाँ आपके पास सेक्शन है, रो है, कॉलम्स ऐड करना है, नेविगेशन बार ऐड करना है, जस्ट आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है, ठीक है। आप जैसे ही ड्रैग करेंगे आपके सामने ऑप्शंस आ जाएंगे कहाँ पे आपको इसे डालना है, ठीक है। Let's say कि मेरे को टॉप पे डालना है नेविगेशन, तो इस तरीके से मैं नेविगेशन डाल सकता हूँ। ये देखिए नेविगेशन का होम मेरे को शो करने लगा है। अब मैं चाहूँ तो इसे प्रॉपरली एडिट भी कर सकता हूँ, किस तरीके से मेरे को प्रॉपरली सारी चीज़ें ऐड करनी है। अब जैसे नेविगेशन आइटम में मेरे को सिर्फ होम दिख रहा है, मेरे को और भी चीज़ें ऐड करनी है तो मैं वो भी कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो ये आपको प्रॉपरली एक्सप्लोर करना पड़ेगा इस चीज़ को कि कैसे आप यूज़ कर सकते हैं। मैं थोड़ा सा आपको ट्यूटोरियल दे देता हूँ। नेविगेशन से हमने स्टार्ट करा है, ठीक है, धीरे धीरे करके हम पूरा पेज कवर करेंगे। तो नेविगेशन के अंदर होम सबसे पहले दिख रहा है, उसके बाद हम चाहें तो कोई डाउनलोडेबल फाइल या फिर Call फोन डाल देते हैं सीधा, ठीक है। Call फोन में हम एक डमी नंबर डाल देते हैं फिलहाल के लिए, तो ये हमने नंबर डाल दिया। अब जैसे ही आप एग्जाम्पल नंबर डाल ले, आप बेसिकली आप तो एग्जाम्पल नहीं डालेंगे, मैंने एग्जाम्पल डाला, ठीक है। तो आप इसे जस्ट डन कर सकते हैं और यहाँ पे वो चीज़ आ जाएगी, ठीक है। आप चाहें तो और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, यहाँ प्लस प्लस पे बस क्लिक करते जाइएगा और आपको कई ऑप्शंस यहाँ मिलते हैं। जैसे मैं दोबारा क्लिक करके दिखाऊं, डाउनलोड फाइल का option, jump to section. Although आपको नेविगेशन बार की यहाँ पे ज़रूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि आप एक Landing Page बना रहे हैं, राइट। और Landing Page में नेविगेशन बार मोस्टली नहीं चाहिए होता है। अगर चाहिए भी होता है तो आपको उसी पेज के किसी सेक्शन पे अगर आपके यूजर को ले जाना है, जंप टू सेक्शन शायद वो ऑप्शन होगा इसमें, एक बार चेक करते हैं। जंप टू सेक्शन, देखिए जंप टू सेक्शन है आपके में, ठीक है। आप जिस भी सेक्शन पे ले जाना चाहते हैं, let's say कि बेनिफिट ऑफ प्रोडक्ट पे ले जाना चाहते हैं, तो आप उस सेक्शन पे जैसे ही उस यूजर जो क्लिक करेगा वो सीधा उस सेक्शन पे पहुंच जाएगा। इस तरीके से आप कर सकते हैं, नेविगेशन बार का यूज कर सकते हैं, ठीक है। देन यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो यहाँ आप लोगो बदल पाएंगे, अपना कोई भी लोगो, लेट से मैं रिप्लेस पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पे अगर हमारे पास कोई यस हमारे पास हमारा लोगो है, हम उसे लगा देंगे। यहाँ पे ऑब्वियसली ट्रांसपेरेंट लोगो चाहिए होगा, अगर वो होता तो प्रॉपरली ज़्यादा अच्छा फिट होता है यहाँ पे, ठीक है। बैकग्राउंड इमेज है वो भी मैं चेंज कर पाऊंगा। देखिए आपको जस्ट सेक्शंस पे क्लिक करना है और उससे जुड़ी हुई ऑप्शंस आपके सामने आ जाते हैं। तो I don't think कि इससे आसान कोई चीज़ होगी, ठीक है। अब जैसे मैंने ये हेडलाइन पे क्लिक करा, अब मेरे को ये हेडलाइन बदलना है, ब्राइटन फर्म एंड लिफ्ट, ठीक है। तो इसको अगर मेरे को चेंज करना है, लेट्स सी कहाँ पे ये ऑप्शन मिलेगा हमें, टेक्स्ट पे है, ठीक है, और हमें तो यहाँ कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा। और अगर यहाँ अगर आपको ऑप्शन नहीं दिख रहा तो मोस्ट प्रोबेबली आप टेक्स्ट को यहीं पे चेंज कर पाएंगे। लेट्स सी, मैं एक बार डबल क्लिक करता हूँ, yes as you can see यहीं पे हमारे पास ऑप्शन आ गया चेंजेस करने का, ठीक है। अब मैं चाहूँ तो इसमें कुछ एक्स्ट्रा ऐड करना चाहूँ तो वो चीज़ भी ऐड कर सकता हूँ, हटाना चाहूँ वो चीज़ भी कर सकता हूँ, ठीक है। यहाँ पे ही आपके पास एडिटिंग मेन्यू बार आ जाता है, कलर कौन सा रखना है, अगर इसमें भी लिंक लगाना चाहते हैं, एंकर टेक्स्ट लगाना चाहते हैं, वो चीज़ भी आप लगा सकते हैं। एंकर टेक्स्ट एज एन, आप इस पूरे टेक्स्ट को सेलेक्ट कीजिएगा, इस पर क्लिक कीजिएगा और यहाँ पे आप लिंक जैसे जो भी वेबसाइट का आप लिंक लगाएंगे, और अगर यूजर इस हेडलाइन पे क्लिक करता है तो वो उसी वेबसाइट वेबसाइट या उस पेज पे पहुंच जाएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप इस चीज़ को डिज़ाइन कर सकते हैं। और अगर मैं दोबारा से यहाँ पे क्लिक करूँ, मैं थोड़ा सा बेसिक चीज़ें आपको समझा दे रहा हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ पे क्लिक करा, इस बार मैंने टेक्स्ट के चेंजेस के पर्सपेक्टिव से मैंने नहीं करा, मैंने इस बार जो बैकग्राउंड इमेज है उसको मैं चेंज करना चाहता हूँ। तो ऑब्वियसली मुझे सेक्शन को सेलेक्ट करना पड़ेगा पूरा, ये जो पूरा सेक्शन है ना, ये इमेज जिसमें ऐड हो रहा है बैकग्राउंड में, उस सेक्शन पे मैं जाऊंगा, ठीक है। जैसे ही मैं सेक्शन पे आया, देखिए यहाँ पे इमेज एडेड है, मैं इस इमेज को हटा सकता हूँ इस पर क्लिक करके, जो भी मुझे इमेज लगानी है मैं वो लगा सकता हूँ। लेट्स से अगर ये इमेज हमारी प्रॉपरली फिट होती है तो हम इसे लगा देते हैं, ऑल्दो काफ़ी बुरी लगेगी यहाँ पे ये image, but as I told you idea के लिए जस्ट हम बता रहे हैं आपको, राइट। तो इस तरीके से आपकी ये जो देखिए इमेज आ चुकी है, हेडलाइन आप बदल सकते हैं, देन टेक्स्ट, टेक्स्ट जो आ, आपका ये जो सी टी ए बटन है, सी टी ए बटन पे भी आप डबल क्लिक करके टेक्स्ट को एडिट कर सकते हैं। और अगर इस पर कोई लिंक डालना है तो वो आई गेस आप यहाँ से भी कर पाएंगे ऑन क्लिक पे, ठीक है। ओपन लिंक क्लिक करेंगे, यहाँ पे आप लिंक डाल सकते हैं, जो भी लिंक डालेंगे, और जब यूजर इस पर क्लिक करेगा तो वही लिंक ओपन होगा। इस तरीके से चीज़ें वर्क करती है, ठीक है। तो आई होप आपको ये वाला चीज़ समझ आई होगी। थोड़ा सा नीचे आएंगे, इन सेक्शंस को भी आप उसी हिसाब से जस्ट उस पर क्लिक कीजिए और उससे जुड़ी हुई ऑप्शंस आपके सामने आ जाएंगे, ठीक है। अभी यहाँ पे आप टेक्स्ट सेक्शन पे अगर आप कॉलम पे जाना चाहते हैं, ये देखिए जैसे ही मैंने जो अपना कर्सर है वो हवर किया तो ये डिनोट कर रहा है कि कॉलम एरिया कितना है, ठीक है। आपको शो कर रहा होगा इतना दूर का एरिया जो है वो कॉलम के अंदर आएगा, ठीक है। अगर मैं रो सेलेक्ट करूंगा तो रो नहीं दिखा रहा यहाँ पे क्योंकि रो है नहीं। अगर मैं सेक्शन पे जाऊं या फिर सेक्शन पे हवर करूं जस्ट, तो ये मेरे को शो कर रहा है कि ये सेक्शन वाला एरिया कितना है। और अगर मैं इस सेक्शन पे जाके कोई चेंजेस करूं यहाँ पे, ठीक है, तो कितने एरिया में वो चेंजेस विजिबल होंगे। ये देखिए हरा वाला एरिया जो है ना, उस एरिया पे जो हमारा यहाँ पे जो भी हम चेंजेस करेंगे वो यहाँ पे शो होगा, ठीक है। इनर स्पेसिंग आउट, ये जो इनर स्पेसिंग आप देख पा रहे हैं, ये वाली जो एरिया है वो इनर स्पेसिंग के अंदर आता है। बॉर्डर अगर आपको चेंजेस करने हैं, कॉर्नर में कुछ चेंजेस करने हैं, वो सारी चीज़ें आप कर सकते हैं। यहाँ पे बैकग्राउंड इमेज अगर कोई लगाना चाहते हैं, बैकग्राउंड कलर कोई ऐड करना चाहते हैं, वो चीज़ भी आप कर सकते हैं, ठीक है। ये थी। देन इसके बाद टेक्स्ट तो आप जैसा कि मैंने बताया डबल क्लिक करेंगे आप टेक्स्ट यहीं पे बदल पाएंगे, इमेजेस पे आप क्लिक करेंगे इमेज भी रिप्लेस कर पाएंगे। तो सारे ऑप्शंस आपके सामने ही हैं। मेरे को नहीं लगता कि इस चीज़ को एडिट करने में आपको कोई मुश्किल या फिर परेशानी होगी, राइट। देन अगेन ये नेक्स्ट सेक्शन है, ठीक है। तो ये वाला जो एरिया है ये पूरा एक सेक्शन कहा जाता है, ठीक है। अगर मैं इस पे किसी भी इसके कंटेंट के अंदर क्लिक करूं तो ये उसको सबसे पहले तो टेक्स्ट वाला शो करेगा क्योंकि मैंने टेक्स्ट के ऊपर क्लिक करा है, ठीक है। मैं कॉलम पे शो करूंगा तो ये कॉलम कितना दूर का एरिया है कवर करता है वो शो करेगा। अगर मैं कॉलम पे क्लिक करूं और मैं कॉलम में चेंजेस करूं, ठीक है, तो इस पर्टिकुलर एरिया में जो है चेंजेस अप्लाई होंगे, ठीक है। जैसे अगर मैं इनर स्पेसिंग बढ़ाना चाहूँ, एज यू कैन सी मैं जस्ट ड्रैग कर रहा हूँ चीज़ों को, ठीक है। मैंने यहाँ पे कर्सर ले गया और मैं अगर लेफ्ट साइड ड्रैग करूंगा तो कुछ नहीं होगा क्योंकि जीरो से नीचे कुछ नहीं हो सकता। जीरो से ऊपर जाने के लिए मेरे को इस साइड ड्रैग करना पड़ेगा, राइट साइड, और ये चीज़ जो है, जो स्पेसिंग है बढ़ रही है चारों तरफ से, ठीक है। इस तरीके से चीज़ें होती है। अगर मैं लेट से कि मेरे को सिर्फ तीन साइड से स्पेसिंग करना है तो मैंने ये वाला टर्न ऑफ कर दिया, एज यू कैन सी मैंने ये टर्न ऑफ किया। अब मैं इंक्रीज करूंगा तो सिर्फ तीन साइड की स्पेसिंग बढ़ेगी, right. So how cool is this. सारे ऑप्शंस इतने सिंपल है। नाउ बॉर्डर पे अगर मेरे को कुछ करना हो तो मैं जस्ट उस जिस भी साइड का बॉर्डर पे मेरे को चेंजेस करने हैं वो करूंगा, और देखिए बॉर्डर पे जो बॉर्डर की विड्थ है वो इंक्रीज होने लगी, राइट। अगर मेरे को चारों करने हैं तो मैं जस्ट चारों एक साथ में सेलेक्ट कर दूंगा, राइट, इस तरीके से करूंगा एंड जो चारों साइड के बॉर्डर है वो इंक्रीज होंगे। आई होप आपको चीज़ समझ आई होगी। देन यहाँ पे इमेजेस है, इमेज की जगह आप कोई आइकन लगाना चाहते हैं तो आइकन डाउनलोड करके किसी भी थर्ड पार्टी साइट से आप आइकन्स भी लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे कंटेंट आप लगा सकते हैं या सोशल मीडिया लिंक दे सकते हैं आपके अपने जितने भी है। तो ओवरऑल आपका एक ये जो Landing Page है वो डेस्कटॉप पे रेडी हो जाएगा। देन आप डेस्कटॉप के बाद मोबाइल पे चेक कर सकते हैं कि वो मोबाइल पे कैसा शो हो रहा है, ठीक है। अगर आपको कोई चेंजेस करने हैं मोबाइल लेवल पे तो वो आप मोबाइल लेवल पे आके चेंजेस कर सकते हैं, ठीक है। अगर जो चेंजेस आप मोबाइल लेवल पे करेंगे वो जो डेस्कटॉप वर्जन है उस पर आपको इफेक्ट नहीं करेगा वो चीज़, ठीक है। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखिएगा। आई होप आपको प्रॉपरली चीज़ समझ आई होगी। और जब आपका पूरा डिजाइनिंग जो है वो कंप्लीट हो जाए, यहाँ पे कई ऑप्शंस जो है, ये तो मैंने जस्ट सिंपल जो सेक्शंस थे उसको ही दिखाया है आपको। Let me change the orientation to desktop now. तो ये तो जो चीज थी जो हमारे पास सेक्शंस थे उसी में हमने एडिट करा है। नाउ आपके पास कई एक्स्ट्रा सेक्शंस भी है, ठीक है। यहाँ पे आप पैराग्राफ हेडलाइन तो ऐड कर ही सकते हैं, उन सबकी तो इशू ही नहीं है। आपको कोई बटन एक्स्ट्रा ऐड करना है वो कर सकते हैं आप। थोड़ा सा नीचे आएंगे आपको एक और अच्छी चीज मिल जाती है जो लैंडिंग पेजेस में काफी इंपॉर्टेंट होता है, वो होता है काउंटडाउन। Let's say मैंने यहाँ पे ऐड किया, ठीक है, मैं जस्ट ड्रैग किया और यहाँ पे वो काउंटडाउन बार आ गया। अब मैं इसके ऊपर क्लिक करूंगा तो यहाँ पे सेटिंग्स मेरे को दिख जाएगी, क्या मेरे को काउंटडाउन लगाना है, कितना दिन बचे हैं, वो सारी चीजें मैं लगा सकता हूँ यहाँ पे, ठीक है। Let me go back. Yes, हम काउंटडाउन की बात करें तो काउंटडाउन देखिए ऑलरेडी चल रहा है। मेरे को काउंटडाउन में कोई चेंजेस करने हैं, कुछ कलर्स में चेंजेस करने हैं, वो भी चीज़ मैं कर पाऊंगा। देखिए मैं इधर क्लिक करूं तो ये मैंने लिया और थोड़ा सा डार्क कर देते हैं इस तरीके से। देखिए काउंटडाउन जो हमने किया जस्ट दो मिनट भी नहीं लगा और प्रॉपरली ब्लेंड जो हो चुका है हमारा काउंटडाउन थीम के साथ, राइट। इस तरीके से चीज़ें आप ऐड ऑन भी कर सकते हैं अगर आप चाहते हैं तो। आपको जस्ट ब्लॉक्स पे जाना है, कहीं भी आप पेज के बाहर कहीं भी क्लिक करेंगे, किसी भी सेक्शन के बाहर क्लिक करेंगे, आपके सामने डायरेक्टली ब्लॉक वाला ऑप्शन आ जाएगा, राइट। पेपाल का भी ऑप्शन मिलता है अगर आप पेपाल का जो पेमेंट गेटवे है वो यूज़ करना चाहते हैं, ऑल्दो इंडिया में उतना यूज़ नहीं करते लोग क्योंकि ये डॉलर ट्रांजैक्शंस के लिए होता है, तो बट अगर आपको यूज़ करना हो तो आप उसे भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। बेसिकली पेपाल गेटवे होता है, पेमेंट लेने के काम आता है। जैसे कि आपको कोई इनरोलमेंट के लिए पेमेंट लेनी है डायरेक्ट पे से, तो आप डायरेक्ट पेपाल भी इंटीग्रेट करके लगा सकते हैं यहाँ पे, ठीक है। तो ये चीज़ थी। कोई एक्स्ट्रा आपका कस्टम कोड है उसे ऐड करना है, वो एम्बेड थ्रू के लगा सकते हैं, एम्बेड को आप यूज़ कर सकते हैं और यहाँ पे वो कोड लगा सकते हैं इधर, राइट। तो I hope आपको चीज़ समझ आई होगी। एंड now अब जैसे लेट से कि आपका जो पेज है पूरा टोटल कंप्लीट हो चुका है। कंप्लीट होने के बाद पब्लिश पेज पे हमें क्लिक करना है। हम जैसे ही पब्लिश पेज पे क्लिक करेंगे ये हमसे एक और चीज ऑप्शन देगा हमें, यूआरएल क्या रखना है आपको, ठीक है। तो ये हमारा मेन डोमेन है जो जिस वेब जो मतलब अकाउंट के साथ हमने ActiveCampaign का अकाउंट बना रखा है उसी को ये एज ए डोमेन यूज कर लेता है। एज you can see यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सौरभ marketingfundas, और वही चीज आपको यहाँ डोमेन में भी दिखती है, Saurabh marketing fundas dot A C space page dot com. अब यहाँ पे स्लैश आपका यहाँ पे एक्स्ट्रा यूआरएल आ जाएगा जो भी आपको ऐड करना है। यहाँ डेमो पेज इसलिए शो कर रहा है क्योंकि हमने पेज का नाम भी डेमो रखा था, ठीक है। आप चाहें तो और भी कुछ रख सकते हैं जैसे सेल्स, और इसके अलावा अगर आप चाहें तो कुछ रख सकते हैं सेल्स के बाद कुछ लेट से कि कैंपेन अगर आपको रखना हो, सेल्स कैंपेन, इस तरीके से आप रख सकते हैं, ठीक है। एक चीज का ध्यान रखिएगा, आप यहाँ पे स्पेस ना दे या एक्स्ट्रा ऐसी चीज ना दे जो चीज वो यूआरएल में एक्सेप्ट नहीं करता, ठीक है, अदरवाइज आपको एरर शो करेगा, ठीक है। लेट से यहाँ पे अगर आप कोई ये मार्क डाल दे तो ये चीज यूआरएल में नहीं होती है, तो ये एक्सेप्ट नहीं करेगा, फिर आपको एरर शो करेगा और आप समझेंगे कि आपने कोई गलती कर दी है, राइट। तो जैसे ही आपका यूआरएल डन हो जाए जस्ट पब्लिश पे क्लिक कीजिए और आपका जो पेज है वो डन। सिंपल, आपको कोई होस्टिंग की जरूरत नहीं, आपको कुछ नहीं चाहिए। आप इसी पेज से अपना जो ईमेल मार्केटिंग कर सकते हैं, आगे के जो कैंपेन्स है उसमें अपने पेजेस को यूज कर सकते हैं। अब जैसे कि मैं दोबारा पेजेस पे जाता हूँ, ठीक है, यहाँ पे एक पेज जो हमने क्रिएट करा है वो शो करेगा। As you can see load होने के बाद ये आपको पेज शो कर रहा है, ठीक है। अब यहाँ पे आपको डायरेक्ट यहाँ लिंक दिख रहा है, आप इस पर क्लिक करेंगे और वो सीधा आपको उसी पेज पे ले जाएगा प्रॉपर। इस लिंक आप कहीं भी यूज कर सकते हैं और ये जो प्रॉपर जो आपका पेज है वो ओपन हो जाएगा, ठीक है। सो आई होप आपको चीज़ समझ आई होगी प्रॉपर किस तरीके से आप चीज़ें डिज़ाइन कर सकते हैं, प्रॉपर एक कैसे Landing Page क्रिएट कर सकते हैं अपने ActiveCampaign अकाउंट के अंदर। और सबसे बड़ी बात यह है कोई होस्टिंग की ज़रूरत नहीं, कोई डोमेन कनेक्ट करने की ज़रूरत नहीं। डोमेन भी आपको मिल जाता है, ऑल्दो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड है ये चीज़, ठीक है, बट फ्री में और आप क्या ही एक्सपेक्ट कर सकते हैं, राइट। एंड जब आपको अपने ईमेल्स के अंदर इस लिंक को यूज़ करना है तो उतनी मुश्किलात नहीं आनी चाहिए आपको। या फिर आप चाहें तो इन लिंक्स को किसी लिंक शॉर्टनर टूल के थ्रू भी जो छोटा भी आप कर सकते हैं, जैसे बिटली या इसके अलावा भी कई लिंक शॉर्टनर टूल्स आते हैं, ठीक है। तो आई होप आपको प्रोसेस समझ आया होगा और ज़्यादा कुछ मुश्किल है नहीं। अगर आपको थोड़ा बहुत भी ड्रैग एंड ड्रॉप करने का प्रोसेस पता है, जैसे वर्डप्रेस में हम करते हैं, शॉपिफाई पे करते हैं, उसी तरीके से आप यहाँ पे भी ये चीज़ें अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।
उम्मीद करता हूं आपको ये वीडियो बेहद पसंद आया होगा। पसंद आया तो कमेंट सेक्शन में बताइए, आपकी कोई क्यूरीज हैं वो भी आप हमें कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। दोस्तों Digital Marketing Services या डिजिटल मार्केटिंग Training अगर आपको हमसे लेनी है तो आप हमारी वेबसाइट marketingfundas.com पर जा सकते हैं या हमारे दिए नंबरों पर Call कर सकते हैं। Marketing fundas आप लोगों के लिए डिजिटल मार्केटिंग और बहुत सारे अलग अलग कोर्सेज महाबंडल कोर्स के अंदर लेकर आया, डिस्क्रिप्शन में लिंक है विद सर्टिफिकेशंस और दोस्तों साथ के साथ लर्निंग अर्निंग की opportunity with best affiliate program. तो डिस्क्रिप्शन में जाइए, क्लिक कीजिए, एक्सप्लोर कीजिए। Thank you for watching Marketing Fundas.